Welcome back again to Postmortem Shala. तो मैं होप करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। तो आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो में प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस की, मतलब प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस किसकी, ls command की। ls command को हमने थियोरेटिकली देखा था पिछले वीडियो में, तो इस वीडियो में हम देखेंगे इसके, इसको किस किस ऑप्शंस के साथ हम इसको यूज़ कर सकते हैं और अपना डेटा कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो पहला फॉर्मेट जो मैं आपको प्रेजेंट करने वाला हूं जिसको बोलेंगे L S minus T, L S minus T। तो क्या करता है, ये सॉर्ट्स करता है बेस्ड ऑन मॉडिफिकेशन टाइम। जो भी आपका मॉडिफिकेशन लेटेस्ट फाइल होगा उसको टॉप पे दे देगा, ठीक है। तो shows the last edited file first, तो सबसे पहले एडिटिंग हुई होगी उसको सबसे पहले दिखाएगा। मतलब मान लीजिए पहले मैंने, अ, D one dot T X T को क्रिएट किया, ठीक है, फिर मैंने क्रिएट किया D two dot T X T को, ठीक है, फिर मैंने क्रिएट किया D three dot T X T को। तो लास्ट क्रिएशन टाइम किसका है अपने पास, डी थ्री का। पर अगर मैं D one dot T X T, D one dot T X T में चेंजेस कर दूं तो लास्ट मॉडिफिकेशन टाइम लेटेस्ट किसका है, तो मतलब this will be our file that will be first presented, ठीक है। अब हेड माइनस वन, हाँ एल एस टी का बाद ये पाइप है। पाइप क्या यूज होता है, आपको आने वाली वीडियोस में जब मैं डिटेल में unix में जाऊंगा तो पाइप का प्रेजेंट, रिप्रेजेंटेशन भी बताऊंगा। टिल then pipe को समझ लीजिए। जब दो unix command एक के साथ चलानी हो तो हम इस पाइप का यूज करते हैं। ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। तो पहले क्या हो रहा है, एल एस माइनस टी हो रहा है। एल एस माइनस टी से क्या होता है, सबसे पहले जो सबसे लास्ट एडिटेड फाइल है वो सबसे ऊपर आ जाएगी लिस्ट में। बट हेड माइनस वन क्या करेगा, सिर्फ उस एक फाइल का नाम प्रेजेंट करेगा। चलिए अगला ऑप्शन देखते हैं, डिस्प्ले वन फाइल पर लाइन। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, अगर हम सिर्फ ls करते हैं तो क्या होगा, ऐसे नाम आएंगे कुछ, फाइल वन, फाइल टू, एक टैब की स्पेस पे आते हैं, ठीक है, फाइल थ्री। बट जब हम एल एस माइनस वन करेंगे तो एक डेडिकेटेड लाइन पे एक फाइल का नाम आएगा without any details. This is the, this is point to be noted. When you do alone ls, you will get all the file names with a tab space and no details about what the file is, how the file is, or it is a directory or it is a file. Okay, here it can be directory also. ठीक है, ये भी डायरेक्टरी हो सकती है और ये भी डायरेक्टरी हो सकती है, तो ये दोनों हो सकती है, पर लाइन बाय लाइन लेने के लिए हम उसमें क्या use करते हैं, माइनस वन, इसीलिए उसको बोलते हैं display one line one file पर लाइन। चलिए अपने नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन जो हमें बोलता है वो है display all information about files and directories, जो एल एस माइनस एल था, मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किया था। तो ये क्या करता है, ये लॉन्ग लिस्टिंग इंफॉर्मेशन दिखाता है उस फाइल और डायरेक्टरी की। ये जो पहला कॉलम मैंने आपको बताया था फाइल टाइप या उसकी परमिशंस का, सेकंड कॉलम मैंने बताया था मेमोरी ब्लॉक का, थर्ड कॉलम बताया था ओनर का, फाइल ओनर का, तो ये फोर्थ कॉलम था आपकी ग्रुप ओनर का। ये उस फाइल ने कितनी स्पेस लेके रखी है और ये वो कब क्रिएटेड या मॉडिफाइड है और उसका नाम क्या है। तो L S minus L detailed आपको लिस्ट देगा, ऑल दी लिस्टिंग, मतलब यहाँ पे अभी मैंने एक ही फाइल को प्रेजेंट किया है, बट अगर आपके में 500 फाइल हैं तो 500 या 200 फाइल हैं तो 200 वो सबको प्रेजेंट कर देगा। नेक्स्ट चलते हैं अपने फोर्थ ऑप्शन पे। तो सबसे पहली तो चीज़ होती है जो हमारा ये प्रीवियसली में हमने देखा होगा, ये आपका ये जो हमारा ये होता है, ये बाइट्स में दिखाता है कि आपकी स्पेस कितनी ले रखी है इस टेक्स्ट ने, टेक्स्ट फाइल ने। तो जब हम इसको ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट में देखना चाहेंगे तो हम एल के बाद एक ऑप्शन और जोड़ देते हैं जिसको बोलते हैं minus L H. L H मतलब माइनस एल का मतलब है detailed long listing, plus H मतलब वहाँ पे एम प्रेजेंट करेगा एम बी को। अगर वहाँ लिखा है 120 M that means 120 M B, वहाँ लिखा है 120 K that means it is 120 K B, और 1 जी मीन्स 1 जी बी। तो जहाँ पे ये आपके आपको ये दिख रहे हैं जो 117 है, ये बाइट्स है। जब इसको हम ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट में देखेंगे तो ये अलग दिखेगा, तो इसको यहाँ वन के या ट्वेल्व के ऐसे लिख के आएगा। चलते हैं अपने पांचवें ऑप्शन पे जिसको हम बोलते हैं डायरेक्टरी इंफॉर्मेशन यूजिंग। अब डायरेक्टरी की इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी, ठीक है। अब देखो डिटेल्स तो हमको एल एस माइनस एल से मिल जाती हैं, ठीक है, पर जब एल एस माइनस एल करते हैं तो क्या होता है, will display all the records under the E T C directory. E T C मतलब बैकग्राउंड डायरेक्टरी, जितनी भी डायरेक्टरी है उससे रिलेटेड, ठीक है। But L S minus D क्या करता है, ये अगली सेक्शन में देखते हैं, ये ई टी सी डायरेक्टरी के लिए पूरी डिटेल्स देता है, मतलब बैकग्राउंड डायरेक्टरीज, मतलब बैकग्राउंड में हर डायरेक्टरी के बारे में, हर पाथ के बारे में ये उसकी डिटेल्स प्रेजेंट कर देगा, मतलब जो इंटरनल पाथ्स भी हैं उनके लिए भी।
ठीक है। और फिर आते हैं order files based on last modified using. फिर आपने वही समझा, मैंने आपको बताया था एल एस माइनस टी, यहाँ पे दो कॉम्बिनेशंस को हम मॉडिफाई कर रहे हैं, एल एस माइनस एल को और एल एस माइनस टी को। अगर हमको last modified with all the details चाहिए सॉर्टेड बेस, तो हम लिखते हैं L S minus L T, ठीक है। और अगर हमें ये मतलब जो सबसे लेटेस्ट फाइल टॉप में मिल रही है, अब वही लेटेस्ट फाइल हमको डाउन चाहिए, तो ये इसके लिए हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है L S minus L T R. तो अगर आपकी जो लास्ट एडिटेड फाइल है वो टॉप में है, अगर आप माइनस एल टी आर करते हैं तो वही फाइल सबसे नीचे मिलेगी एडिटिंग में, ठीक है। अब चलते हैं अपने एट्थ ऑप्शन में। एट्थ ऑप्शन क्या है, हिडन फाइल्स का। हर ऑपरेटिंग सिस्टम में कुछ हिडन फाइल्स होंगी, या आप उसको हिडन बना रहे होगे, तो जो पेरेंट डायरेक्टरी या करंट डायरेक्टरी है उसमें सारी फाइल्स इंक्लूडिंग दिखाएगा आपको एल एस माइनस ए की फाइल, ठीक है। ये L S minus small A represent करता है कि आप करंट डायरेक्टरी और पेरेंट डायरेक्टरी को भी दिखाएं अगर उसमें कुछ हिडन है। बट अगर माइनस मैं कैपिटल ए करता हूं तो ये हिडन फाइल्स को नहीं दिखाएगा जो करंट और parent directory, to show hidden files but not the current और पेरेंट डायरेक्टरी। तो मतलब वो खुद की डायरेक्टरी को शो नहीं करेगा बट वो करंट फाइल्स को दिखाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारा जो नाइन्थ ऑप्शन है, L S minus E T C A P T. तो बेसिकली इस, इस command में हम ए पी टी को देख रहे हैं, ना ए पी टी को ना ई टी सी को। ये एक सिंपल command, command है जो उसकी अनहिडन फाइल्स को पूरे सिस्टम में सर्च कर सकता है। माइनस are क्या कर रहा है, उसके बैकग्राउंड में जाके सब कुछ खोल दे रहा है। To show all the files recursively when you do this from a backslash it shows all the unhidden files. मतलब जितनी भी विजिबल फाइल्स हैं यूजर को पूरे सिस्टम की रिकर्सिवली पाथ में उसको शो कर देगा, मतलब उस सिस्टम में उन फाइल्स का पाथ रिकर्सिव वे में शो कर देगा, ठीक है। अब हम अगले अपने नए नए ऑप्शन चलते हैं जिसको हम बोलते हैं माइनस आई। तो क्या होता है, बहुत सी फाइल्स के अपने इन नोड नंबर्स होते हैं, आई नोड नंबर जिसको बोलते हैं, ठीक है। मतलब उस आई नोड नंबर्स के थ्रू हम फाइल रिमूव कर सकते हैं या जिनमें स्पेशल कैरेक्टर्स हो सकते हैं उनके नाम में, ठीक है। क्योंकि जैसे मैंने एक फाइल का नाम दे दिया टेक्स्ट, ठीक है, अगली फाइल का मैंने लिख दिया T at the rate X T, ठीक है। तो अब मैं इसको कैसे रिप्रेजेंट करूं, अब इसमें एक स्पेशल कैरेक्टर भी है टी अंडरस्कोर या एस्ट्रिक टी एक्स एक्स टी, तो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, स्पेशल कैरेक्टर्स हैं इसमें। पर हर डेडिकेटेड फाइल या डायरेक्टरी के लिए एक नंबर आई नोड नंबर होगा, उस आई नोड नंबर के थ्रू हम उस फाइल को रिमूव कर सकते हैं। उसके लिए हमें command चलानी पड़ती है L S minus I back means forward slash E T C forward slash A P T. Okay, next आप आते हैं अपने ls minus q command में, तो ये जितने भी question mark to print question mark instead of the non graphic control characters, मतलब जो जो कैरेक्टर्स ग्राफिकली नहीं है, मतलब जो नहीं प्रेजेंट हो सकते, उनकी जगह हम क्या प्रिंट करते हैं, क्वेश्चन मार्क। ओके, और फिर आते हैं display file using UID and GID, तो ls minus n each output like ls minus l but shows UID and GID in the numeric format instead of names. हर एक फाइल की एक यूजर आईडी होगी या ग्रुप आईडी होगी, उस यूजर आईडी या ग्रुप आईडी को शो करना instead of names of that file we use ls minus n, और उसका सही फॉर्मेट उसको यूज करने का है ls minus n, ये जो आपका साइंस में आपने पढ़ा होगा ऐसा साइन है करली साइन कॉन्करेंट का forward slash K V, okay, इससे हमें उनकी यूजर आईडी और जीआईडी मिल जाएगी ईच फाइल की, ठीक है। फिर आते हैं जब हमें अपना विजुअल क्लासिफिकेशन मतलब स्पेशल कैरेक्टर्स के थ्रू सिर्फ प्रेजेंट करना होता है कि हमारी फाइल क्या है, तो अगर कुछ नहीं आएगा तो वो नॉर्मल फाइल होगी, डायरेक्टरी नहीं है, डायरेक्टरी होगी तो स्लैश आएगा, एट द रेट मतलब लिंक फाइल है, और एस्ट्रिक आ रहा है उसकी फाइल के आगे मतलब वो एग्जीक्यूटेबल फाइल है। अब instead of doing L S minus L भी हम चेक कर सकते हैं कि हमारी फाइल डायरेक्ट, मतलब जो है जैसे मैंने बताया ls में आपको सिर्फ नाम्स मिलेंगे, ठीक है, जैसे डेमो हो गया, डेमो डॉट टी एक्स टी हो गया, फलाना ढिमाका, कई सारे नाम हो जाएंगे। बट ls करने के माइनस एल जब तक नहीं करेंगे तब तक हम पहचान नहीं पाएंगे वो डायरेक्टरी है कि कोई फाइल है या स्क्रिप्ट है क्या है। तो अगर हम L S minus capital F करते हैं तो जो डायरेक्टरीज होंगी उनके नाम के पहले स्लैश लग के आ जाएगा, जिसमें कुछ लग के नहीं आएगा वो नॉर्मल फाइल्स हैं, जिसके आगे एट द रेट लग के आगे मतलब वो लिंक फाइल है, और जिनके आगे एस्ट्रिक लग के आ रहा है मतलब वो एग्जीक्यूटेबल फाइल है, मतलब हम उनको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अगला जो हमारा ऑप्शन है उसको बोलता हूं मैं L S minus colour is equal to auto command. ये क्या करता है, ये अगर आप इसको करेंगे तो ये जितनी भी फाइल्स को प्रेजेंट करता है वो कलर कोडिंग में करता है। जितनी भी आउटपुट डायरेक्टरीज होंगी वो ब्लू होंगी, जितनी भी सॉफ्ट लिंकर डायरेक्टरीज होंगी वो ग्रीन होंगी, और जितनी भी ऑर्डिनरी फाइल्स होंगी मतलब नॉर्मल फाइल्स तो उन वो सब डिफॉल्ट कलर में प्रेजेंट होंगी। तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू. सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलें। कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, हम उसके लिए आपको वन टू वन भी समझा सकते हैं। Plus if there are many questions like that we will make a video about it and let you know all your doubts. तो thank you, keep learning, keep growing.